दोस्तो अभी फिलहाल नगर निगम की पाँच सीटों पे जो बाइलेक्शन हुए उसके जो आज नतीजे आए हैं दिल्ली की जन्ता ने पाँच में से चार सीटे आम आदमी पार्टी को और जीरो सीटे भारते जन्ता पार्टी को दी हैं इसके लिए मैं दिल्ली की जन्ता को बहुत-बहुत बढ़ाई देना चाहता हूँ आप सब लोगों को बहुत-बहुत बढ़ाई देना चाहता हूँ सबी कारेकरताओं को जिन लोगों ने खूब मेहनत की थी ये जो नतीजें ये दिखाते हैं कि एक बार फिर से दिल्ली की जन्ता ने आम आदमी पार्टी की दिल्ली सरकार जो काम कर रही है उस काम पे अपना भरोसा जताया है और हम अच्छा काम कर रहे हैं इस पे अपनी दिल्ली की जन्ता ने मोहर लगाई है ये दिखाता है कि दिल्ली की जन्ता आम आदमी पार्टी के काम से बहुत ज़्यादा खुश है 2015 के चुनाओ में हमें 60 में से 66 सीट मिली थी पांच साल के बाद 2020 के चुनाओ में हमें 70 में से 62 सीट मिली थी जिसने दिखाया कि जन्ता हमारे काम से खुश है और अब छे साल के बाद आज जब नगरनिगम के उपचुना हुए तो आज पांच में से 4 सीट देके दिल्ली की जनता ने बता दिया कि जैसे काम कर रहे हो ऐसे काम करते हो और जो जीरो सीट भारती जनता पार्टी की आई है वो ये दिखाती है कि एक तरफ जहां आम आदमी पार्टी के 6 साल के काम से दिल्ली की जनता बहुत खुश है दूसरी तरफ भारतिय जनता पार्टी के 15 साल के काम से MCD में दिल्ली की जनता बहुत नराज है इतनी नाराज है इतनी नाराज है कि उनको जीरो पिला दिया चारो तरफ दिल्ली के अंदर M.C.D. ने गंदगी भेला रखी है M.C.D. के अंदर M.C.D. सब लोग कहते हैं M.C.D. का फुल फॉर्म है इतना ब्रष्टाचार है M.C.D. में जनता इस तरह का ब्रष्टाचार नहीं चाती जनता चाती है कि जैसा दिल्ली सरकार अच्छा काम कर रही है वैसा ही अच्छा काम अब M.C.D. में होना चाहिए और यह जो 24 घंटे इनका यह जो चारो तरफ इन्होंने होडिंग लगाए केजरिवाल जी मुख्यमंत्री जी 13,000 करोड रुपए दो जो पिछले दिये थे वो तो खाली है बहुर दो तो वो जनता ने कहा भी देते हैं वो जनता को पसंद नहीं आए होडिंग जितने लगाए थे वो जनता को पसंद नहीं आए उसी का नतीजा है जनता देख रही है कि यह 24 घंटे पैसा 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 मांगते रहते हैं पैसा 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 मांगते रहते हैं दिल्ली सरकार का जितना सम्विधान के साथ से बनता था सारा पैसा दे दिया दिल्ली की जनता समझ गई कि केज़िवाल सरकार को तो जितना पैसा दे दिया वो सारा लूट पार्ट करने के बाद कहते हैं और पैसा और पैसा और पैसा और पैसा जनता को यह पसंद नहीं आ रह कि हर महीने इनके पास तंखा देने को भी पैसे नहीं होते तंखा के लिए भी रोते रहते हैं तंखा के लिए भी रोते रहते हैं जनता कोई पसंद नहीं आ रहा कि जो सरकार आज अगर मैं मुख्यमंत्री हूँ हमारे को केंदर सरकार से कोई मदद नहीं मिलती, अगर मैं रोना चालू कर दूँ, मेरे को टीचर्स को तंखा देने के पैसे नहीं है, तंखा देने के पैसे नहीं है, तो मैं छोड़ दूँ फिर, मेरे से नहीं हो रहा तो छोड़ दूँ, हमने कभी ऐसा नहीं किया, एक तरफ हम के अंदर सरकार से प सफाई करमचारियों को तंखा नहीं दे सकती उसको तो एक भी दिन रहने का अधिकार नहीं आज जनता ने भी कह दिया बहिए ऐसी सरकार नहीं चाहिए जो 24 गंटे बस ना तंखा देने को पैसे और 24 गंटे बस और पैसा और पैसा पैसा इसके लागा तो 15 साल में लोगों ने MCD में क्या देखा आज मेर से कोई पूछे दिल्ली सरकार में क्या काम किया मेर से क्या जनता से पूछे और दिल्ली की जनता छोड़ो पूरे देश में अगर जनता से पूछे कोई जाके गोवा में चले जाओ पंजाब में चले जाओ उत्तर प्रदेश में चले जाओ कहीं जब वो जी केजरिवाल ने क्या काम किया पूरे देश की जंता कहते है कि पानी कर दिया सड़के बनवा दी शारे देश की जंता कह रही है और जंता से पूछो पंदरह साल में नगर निगम में बीजेपी ने क्या किया एक काम नहीं गिना सकते केवल चोरी करी ब्रश्टाचार करा सब कूड़ा पहलाया गंदगी पहलाई तो जनता को ये पसंद नहीं है जनता अब MCD के अंदर बदलाव चाहती है जनता चाहती है जैसा काम दिल्ली सरकार कर रही है वैसा काम यहां भी होना चाहिए और यह जो इन्होंने हिंसा की राजनीती करी मनीश जी के घर में घुसके जिस तरह से इन्होंने तोड़ फोड़ करी वो जनता देखती है जनता कह रही है काम करो तुमको काम करने के लिए वोट दिये थे जनता को इस तरह की राजनीती पसंद नहीं है जनता कह रही है काम करने के लिए वोट दिया था हमने जल बोड में तोड़ फोड़ करने के लिए वोट नहीं दिया था जल बोड का सारा फरनीचर तोड़ दिया, सारे शिशे तोड़ दिये इसलिए वोट नहीं दिया था जनता को इस किसम की राजनीती पसंद नहीं है तो मैं समझता हूँ कि आज जो नतीजे आए हैं शायद यही यह एक आगाज है कि अगले साल जो MCD का चुना होगा उसमें किस तरह के नतीजे आने वादे हैं आज हमारे जो चार लोग जीते हैं उन्हें मैं बहुत बहुत जनता की तरफ से बदाई देता हूँ और मैं उनसे यह कहता हूँ कि जो भरोसा आज दिल्ली की जनता ने आप चारों पर किया है उस भरोसे को मत तूटने देना जैसा मैं हमेशा कहता हूँ एहंकार मतलाना अपने उपर और सबसे क्रिटिकल काम एक कांसलर का ही होता है सवेरे उठके एक बारी चक्कर लगा है अपने एरिया में सफाई हो गई नहीं हो गई जनता बड़ी खुश हो जाती है एक चक्कर लगा के आजाए में काम तो सफाई कही है बाकि तो सारे काम होते ही रहते हैं तो मैं उन चारों को यह कहूंगा कि इमानदारी से काम करें अच्छा काम करें तुम चारों काम करोगे और भी जो हमारे कांसलर है वो भी अच्छा काम करेंगे तो अगली सार जनता आप अपने को आमादमी पार्टी को पूरा मौका देगी M.C.D. में और मैं तो इसकी इंतजार कर रहा हूँ हमने शिक्षा अच्छी करी, स्वास्त अच्छा करा, हमने बिजली अच्छी करी, पानी अच्छा करा, सड़के अच्छी कर दी अब एक सफाई रह गई है, बड़ा दुख होता है अपनी दिली में जब गंदगी देखते हैं, तो मैं बड़ा इंतजार कर रहा हूँ कि जिस दिन M.C.D. के अंदर अपनी सरकार बनेगी, हम दिली को एकदम चमका देंगे